Exercise 3.3 question 2 start करेंगे। क्वेश्चन 2 में हमसे पूछा गया है using divisibility test determine which of the following are divisible by 4 and by 8। तो हमारे पास कुछ नंबर्स हैं, उसको आपको चेक करके बताना है कि वो 4 से डिविजिबल है या नहीं, और फिर उसको 8 से डिविजिबल है या नहीं, दोनों से आपको चेक करके बताना है। तो फर्स्ट नंबर हमारे पास 572। तो I hope आपको डिविजिबिलिटी रूल अच्छे से पता होंगे। और 4 से डिविजिबिलिटी चेक करते हैं हम पहले बाय 4, तो उसको हम साइड में करके देखते हैं। 72 को 4 से डिवाइड करके देखते हैं। 4 वन जा 4, 3 रिमाइंडर यहाँ पर हमारा 2, 4 8 जा 32। 4 से ये लास्ट के दो डिजिट कंप्लीट डिवाइड हो गए हैं, it means ये नंबर भी कंप्लीट डिवाइड होगा। तो यस, डिविजिबल बाय 4। नेक्स्ट इसको हम चेक करते हैं बाय 8। यहाँ पर आप रीजन भी देख, दे सकते हैं, because last two digit number, last two digit का नंबर हमारे पास क्या था, 72 is divisible by 4। तो लास्ट टू डिजिट का नंबर 4 से डिविजिबल है, तो ये नंबर कंप्लीट भी 4 से डिविजिबल होगा। आप इसका रीजन भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट हम बाय 8, बाय 8 में हमारे पास था कि तीन डिजिट, लास्ट की तीनों डिजिट, तो लास्ट की तीनों डिजिट में हमारे पास नंबर है 572। 8 से डिवाइड करके चेक करेंगे, 57 चेक करेंगे, 8 सेवन जा 56, यहाँ पर हमारा 1 रिमाइंडर है। 8 वन जा 8, 12 में से 8 माइनस करेंगे 4, डिवाइड नहीं हुआ कंप्लीट, रिमाइंडर बच रहा है। It means 4 से 8 से ये डिवाइड नहीं हो रहा है, तो इसको हम लिखेंगे नो। तो यहाँ पर तो हमने पूरा कंप्लीट नंबर चेक कर लिया है, तो यहाँ पर रीजन लिखने की जरूरत नहीं है। आप चाहो तो लिख सकते हैं कि number found by 3 digit is not divisible by 8। B part करेंगे हम। बी पार्ट में हमारे पास नंबर है 726 352। इसको चेक करते हैं सबसे पहले बाय 4 से, डिविजिबल टू बाय 4 लिख सकते हैं आप, बाय 4। तो लास्ट टू डिजिट हमारे पास क्या है, 52। 52 को हम चेक करेंगे, 52 को चेक करेंगे, 4 से डिवाइड चेक करेंगे इसको, 4 वन जा 4, 4 थ्री जा 12, 4 से कंप्लीट डिवाइड हो गई है। It means ये पूरा नंबर 4 से डिविजिबल होगा। यस, और रीजन हम लिख सकते हैं because last two digit number लास्ट टू डिजिट नंबर हमारे पास क्या है? Fifty two. Fifty two is divisible by four. Next हम चेक करते हैं इसको बाय एट। एट के लिए हम चेक करेंगे थ्री डिजिट्स। तो लास्ट थ्री डिजिट हमारे पास है थ्री हंड्रेड फिफ्टी टू। तो थ्री हंड्रेड फिफ्टी टू को हम पहले एट से डिवाइड करके चेक करेंगे। एट फोर जा थर्टी टू हो गया हमारे पास। यहाँ पर फाइव में से टू माइनस करेंगे थ्री, टू कैरी किया थर्टी टू, एट फोर जा थर्टी टू। तो एट से हमारी लास्ट की थ्री डिजिट कंप्लीट डिवाइड हो गई है, तो इट मीन्स ये कंप्लीट नंबर भी एट से डिविजिबल होगा। तो यहाँ पर हम रीजन दे सकते हैं बिकॉज लास्ट थ्री डिजिट, इसको हम लिख सकते हैं number formed by last three digit, ये भी लिख सकते हैं, और ऐसे भी लिख सकते हैं कि लास्ट थ्री डिजिट्स नंबर हमारे पास क्या था, three five two is divisible by eight. तो अगर लास्ट थ्री डिजिट डिविजिबल है तो इट मीन्स हमारा पूरा नंबर भी एट से डिविजिबल होगा। नेक्स्ट हम करेंगे पार्ट सी। पार्ट सी में हमारे पास नंबर है फाइव फाइव जीरो जीरो। अब बाय फोर के लिए हमारे पास कंडीशन थी कि last two digit should be zero या डिविजिबल बाय फोर। तो यहाँ पर लास्ट के दोनों डिजिट जीरो है, तो यस इट इज डिविजिबल होगा। यहाँ पर हम यस लिखेंगे, yes it is divisible by four. आप पूरी लाइन लिख सकते हैं, मैं आपको शॉर्ट में समझा रही हूँ। तो आप लिख सकते हैं yes it is divisible by four because last two digits are zero. Next इसको हम चेक करेंगे बाय एट। एट के लिए हमें चाहिए लास्ट की थ्री डिजिट डिविजिबल होनी चाहिए एट से। तो लास्ट की थ्री डिजिट हमारे पास फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड को हम एट से डिवाइड करके चेक करेंगे। एट सिक्स जा फोर्टी एट, टू रिमाइंडर होगा यहाँ पर जीरो ट्वेंटी, एट टू जा सिक्सटीन, फोर रिमाइंडर बचा हमारे पास। तो अगर लास्ट की थ्री डिजिट एट से कंप्लीट डिवाइड नहीं हो रही है तो ये नंबर भी एट से डिवाइड नहीं होगा, तो it is not divisible by eight. यहाँ पर हम रीजन दे सकते हैं बिकॉज लास्ट थ्री डिजिट आप चाहे नंबर में लिख सकते हैं, चाहे आप स्पेलिंग भी लिख सकते हैं उसकी। लास्ट थ्री डिजिट्स नंबर हमारे पास क्या है, five hundred is not divisible by eight. Next part हमारे पास six zero zero zero. इसको चेक करते हैं बाय फोर से। तो बाय फोर में हमारे पास था last two digit should be zero, यहाँ पर हो रही है, तो यस रीजन हम लिख सकते हैं because last two digit, आप टू एस सिंपल भी लिख सकते हैं, टी डब्ल्यू टू भी लिख सकते हैं। Last two digits are zero. By eight check करेंगे। एट के लिए हमने देखा था कि लास्ट की थ्री डिजिट जीरो होनी चाहिए, वो है इसमें, तो it means ये एट से भी डिविजिबल होगा। आप चाहे तो साइड में डिवाइड करके देख सकते हैं, लेकिन रूल है हमारे पास कि लास्ट की अगर दो डिजिट जीरो है तो वो फोर से डिविजिबल होंगी, और अगर लास्ट की तीनों डिजिट जीरो है तो वो एट से डिविजिबल होंगी। तो because last three digits are zero. Next part हम करते हैं। ये पार्ट में हम चेक करते हैं नंबर हमारे पास one two one five nine. आप कंप्लीट लाइन लिख सकते हैं कि फर्स्ट केस हमारा डिविजिबल बाय फोर, पूरी लाइन लिख सकते हैं। मैं आपको शॉर्ट में समझा रही हूँ। बाय फोर हम चेक कर रहे हैं तो सबसे पहले हमारे पास नंबर है लास्ट की टू डिजिट फिफ्टी नाइन। अब आपको ध्यान होगा जब आप फोर की टेबल लेते हैं या फोर का कोई भी मल्टीपल निकालते हो तो उसमें नाइन कहीं नहीं आता, तो it means ये नंबर फोर से डिविजिबल नहीं होगा। आप साइड में करके भी देख सकते हैं, मान लीजिए फिफ्टी नाइन है, आप फोर से इसको डिवाइड करके चेक कर सकते हैं। फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, तो नाइनटीन में से सिक्सटीन माइनस करेंगे, हमारे पास थ्री रिमाइंडर बच रहा है, तो कंप्लीट डिवाइड नहीं हुआ, तो it means ये नंबर भी फोर से डिविजिबल नहीं होगा, because last two digits number, last two digit number हमारे पास क्या है, fifty nine is not divisible by four. Next check करते हैं हम बाय एट। बाय एट में भी वही रूल है, क्योंकि एट के टेबल में भी कहीं पर भी हमारा लास्ट डिजिट जो है वो नाइन या ओड नंबर्स नहीं होते, तो ये एट से भी डिवाइड नहीं होगा। आप इसको चेक भी कर सकते हैं कि लास्ट की थ्री डिजिट हमारे पास वन फाइव नाइन है, वन फाइव नाइन हम चेक कर सकते हैं। एट वन जा एट, फिफ्टीन में से हम एट माइनस करेंगे हमारे पास सेवन, और ऊपर से नाइन कैरी करेंगे, एट नाइन जा सेवेंटी टू, नाइन में से सेवन माइनस करेंगे हमारे पास सेवन, तो यहाँ पर भी रिमाइंडर बच रहा है, तो it means ये कंप्लीट नंबर भी एट से डिविजिबल नहीं होगा। तो रीजन देंगे because ये साइन जो है हमारा ये because के लिए है, because last three digits number, last three digits number हमारा क्या बना है one five nine, one five nine is not divisible by eight.
नेक्स्ट पार्ट हमारा एफ पार्ट। एफ पार्ट में हमारे पास नंबर है one four five six zero. Check करते हैं बाय फोर। तो सिंपल रूल आपको पता है, लास्ट दो डिजिट हमें चेक करनी है। तो यहाँ पर लास्ट की दो डिजिट हमारे पास है सिक्सटी, तो सिक्सटी को हम चेक करेंगे फोर से डिवाइड करके। फोर वन जा फोर, सिक्स में से फोर माइनस करेंगे हमारे पास टू, ऊपर से जीरो कैरी करेंगे, फोर फाइव जा ट्वेंटी। लास्ट की दोनों डिजिट हमारी फोर से कंप्लीट डिवाइड हो रही है, इट मीन्स ये पूरा नंबर भी फोर से डिविजिबल होगा। यस, रीजन देंगे because last two digits number, last two digit number हमारे पास क्या है sixty is divisible by four. इसको एट से चेक करते हैं अब, बाय एट। बाय एट में हमारे पास नंबर है लास्ट की थ्री डिजिट्स, तो लास्ट की थ्री डिजिट हमारे पास है फाइव सिक्स जीरो। एट से चेक करेंगे, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स होता है, ऊपर से जीरो कैरी करेंगे और जीरो डिवाइड नहीं होगी तो उसके लिए हम जीरो लगाएंगे यहाँ पर। तो एट से कंप्लीट डिवाइड हो चुका है, तो इट मीन्स ये नंबर भी एट से डिविजिबल होगा। यस, रीजन लिखेंगे because last three digits number, number, number क्या है हमारे पास five six zero, five six zero is divisible by eight. Next part हमारे पास जी पार्ट। जी पार्ट में हमारे पास नंबर है टू वन जीरो एट फोर। इसको चेक करते हैं बाय फोर से, तो लास्ट की डिजिट हमारे पास क्या है एटी फोर। तो एटी फोर में हम टेबल लेके चेक कर सकते हैं फोर से, फोर टू जा एट हो गया हमारे पास, और ऊपर से फोर कैरी करेंगे तो फोर वन जा फोर, कंप्लीट डिवाइड हो गया, तो ये फोर से डिविजिबल होगा। रीजन हम लिखेंगे साथ में, yes because last two digits number, last two digits number हमारे पास क्या बना था eighty four is divisible by four. इसको आप एट से चेक करते हैं। एट से चेक करने के लिए हमारे पास थ्री डिजिट होनी चाहिए यहाँ पर, क्योंकि तीसरी डिजिट हमारी जीरो है तो उसको आप इंक्लूड नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हमारा एटी फोर बनेगा नंबर। एटी फोर को हम एट से डिवाइड चेक करेंगे, एट वन जा एट, ऊपर से आप फोर करें डिवाइड नहीं हो रहा तो उसके लिए जीरो लगाएंगे, तो यहाँ पर रिमाइंडर बच रहा, इट मीन्स ये नंबर एट से डिविजिबल नहीं होगा because last three digits number, थ्री डिजिट का नंबर हमारे पास क्या था? जीरो एट फोर को उसको एट फोर लिख सकते हैं। Is not divisible by eight. Next part हमारे पास एच पार्ट। एच पार्ट में हमारे पास नंबर है three one seven nine five zero seven two. Number चाहे हमारे पास कितना भी बड़ा हो, हमें सिर्फ रूल याद रखना है और रूल हमारे पास सिर्फ लास्ट की टू डिजिट और थ्री डिजिट के लिए है। तो लास्ट की टू डिजिट हमारे पास यहाँ पर सेवेंटी टू है, तो सेवेंटी टू को हम फोर से डिवाइड करके देखेंगे। फोर वन जा फोर, सेवन में से फोर माइनस करेंगे हमारे यहाँ पर थ्री, ऊपर से टू कैरी करेंगे, फोर एट जा थर्टी टू। कंप्लीट डिवाइड हो गया। इट मीन्स ये नंबर फोर से डिविजिबल होगा। यस, आप पूरी लाइन लिख सकते हैं, yes it is divisible by four. साथ में रीजन देंगे because last two digits number, last two digit का नंबर हमारे पास क्या बना है, seventy two. Seventy two is divisible by four. Next इसको चेक करते हैं हम एट के लिए। एट में हमारे पास लास्ट की थ्री डिजिट होनी चाहिए, तो लास्ट थ्री डिजिट हमारे पास क्योंकि जीरो है तो इसको इंक्लूड नहीं करेंगे तो हमारा सेवेंटी टू रहेगा। और एट नाइन जा सेवेंटी टू होता है तो ये कंप्लीट डिवाइड हो जाएगा। तो यस, नेक्स्ट टर्म करेंगे, इसको लिखेंगे, रीजन देंगे हम साथ में। लास्ट थ्री डिजिट नंबर हमारे पास क्या है, नंबर है हमारे पास सेवेंटी टू ही रहेगा, is divisible by eight. Next part हमारे पास आई पार्ट। आई पार्ट में हमारे पास नंबर है वन सेवन जीरो जीरो। इसको हम चेक करेंगे बाय फोर, तो फोर में हमारे पास देखिए लास्ट टू डिजिट जीरो है तो इट मीन्स ये डिविजिबल होगा। और यहाँ आप साथ में रीजन लिख सकते हैं, yes it is divisible by four क्योंकि last two digits are zero. By eight हम चेक करेंगे। एट से चेक करने के लिए हमें लास्ट की थ्री डिजिट चाहिए, उसको हमें चेक करना पड़ेगा लास्ट की थ्री डिजिट्स को। लास्ट की थ्री डिजिट का नंबर हमारे पास है सेवन जीरो जीरो, एट से हम चेक करेंगे। एट की टेबल में सेवन पे टेबल नहीं जाएगी तो हम पूरा सेवेंटी चेक करेंगे। यहाँ पर एट की टेबल में हम सेवेंटी चेक करेंगे तो एट एट जा सिक्सटी फोर। यहाँ टेन में से फोर माइनस करेंगे हमारे पास सिक्स आएगा। यहाँ सिक्स में से सिक्स माइनस करेंगे कुछ नहीं बचेगा, सिक्सटी। अब हम एट के टेबल में सिक्सटी चेक करेंगे तो एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स। टेन में से सिक्स माइनस करेंगे फोर, रिमाइंडर बच रहा है। इट मीन्स ये नंबर एट से डिविजिबल नहीं होगा। रीजन आप साथ में लिखेंगे because last three digit number हमारे पास क्या है, seven zero zero is not divisible by eight. Next part हमारे पास जे पार्ट।
जे पार्ट में हमारे पास नंबर है टू वन फाइव ज़ीरो, तो इसको हम चेक करते हैं पहले बाय फोर से। यहीं पर मैं बता रही हूँ आपको, बाय फोर से इसको हम चेक करके देखेंगे। तो देखिए लास्ट टू डिजिट हमारे पास क्या है, फिफ्टी। तो फिफ्टी को हम फोर से चेक करके देखेंगे। फोर वन जा फोर हो जाएगा हमारे पास, फाइव में से फोर माइनस करेंगे वन, फोर टू जा एट, तो यहाँ पर रिमाइंडर बच रहा है टू, तो ये डिविजिबल नहीं होगा। तो फोर से ये डिविजिबल नहीं है, आप रीजन लिख सकते हैं yes because last two digit number is not divisible by four. अगर हमें इसको चेक करना है बाय एट से, बाय एट से चेक करने के लिए हमारे पास लास्ट की थ्री डिजिट है, तो लास्ट की थ्री डिजिट हमारे पास वन फाइव जीरो, इसको आप एट से चेक करके दिखा सकते हैं। एट वन जा एट होगा हमारे पास, फिफ्टीन में से एट माइनस करेंगे सेवन, एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्स रिमाइंडर बच रहा है, तो एट से डिविजिबल नहीं होगा। और वैसे भी अगर नंबर हमारा फोर से डिविजिबल नहीं है तो वो एट से भी डिविजिबल नहीं होगा, क्योंकि एट फोर का ही मल्टीपल है, या आप बोल सकते हैं कि फोर एट का फैक्टर है। तो अगर नंबर फोर से डिवाइड नहीं हो रहा है तो एट से भी नहीं होगा, लेकिन हम रूल के अकॉर्डिंग कर रहे हैं, डिविजिबिलिटी टेस्ट के अकॉर्डिंग कर रहे हैं। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग जैसे आपका रूल है कि लास्ट की थ्री डिजिट आपको चेक करनी है, तो लास्ट की थ्री डिजिट हमने चेक कर ली है और वो डिविजिबल नहीं है, तो ये नंबर एट से डिविजिबल नहीं होगा। आप रीजन लिख सकते हैं because last three digits number are not divisible by eight, so the complete number also not divisible by eight. I hope आपको सारे ही एग्जाम्पल्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे पार्ट्स, और प्लीज लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलिए।